नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे। बेटा आज हम लोग पढ़ेंगे कंजम्पशन और capital goods के बारे में। तो बेटा आप लोगों को पता तो होगा consumption goods क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा होगा, कंजम्पशन के लिए है जो ऐसी चीज़ें जो हम लोग कंज्यूम करते हैं अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए, वो सब किस में आती हैं? Consumption goods. आप अपने घर में फ्रिज लाए हो ठंडा पानी पीने के लिए, सामान को रखने के लिए, तो ये क्या है? consumption good है। अच्छा, साथ में आप आइसक्रीम लाए हो अपने घर के लिए, तो क्या है? consumption good है। capital good में क्या आएगा बताइए? capital good में क्या आएगा? ऐसी चीज़ें जो कि आगे प्रोडक्शन में हेल्प करेंगी, जैसे कि मशीन होगी आप लोगों की, ये सब क्या है, आगे प्रोडक्शन में आप लोगों को हेल्प करेंगी। ओके बेटा, तो आइए बेटा पढ़ते हैं इनके बारे में। देखो मीनिंग क्या होता है इनका, goods which are consumed by ultimate consumer for the satisfaction of his wants. Consumption goods वो गुड्स होते हैं जो कि सेटिस्फेक्शन ऑफ his consumer अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए खरीदता है, अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए यूज़ करता है, अपने आप को खुश करने के लिए। आप लोगों को आइसक्रीम खानी है, आप खरीद के लाओगे, खाओगे, खुश होगे, है ना। ठंडा पानी पीना है, फ्रिज खरीद के लाओगे, ठंडा पानी पियोगे, खुश होगे, है ना। सेटिस्फेक्शन ऑफ ह्यूमन वांट्स की अगर हम बात करें, जो consumption goods होते हैं डायरेक्टली सेटिस्फाई करते हैं। आप लोगों को आइसक्रीम खानी है, आइसक्रीम खरीद के लाओगे, खुश हो जाओगे, है ना। तो ये डायरेक्टली आप लोगों को सेटिस्फाई करते हैं। capital goods की अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो बेटा capital goods होते हैं क्या? ऐसे गुड्स जो कि फर्दर प्रोडक्शन में आप लोगों की हेल्प करते हैं। आपके पास एक मशीन थी, अब आपने दो मशीन कर ली, तो आपकी क्या होगी? प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी, है ना। तो यही चीज़ें आती हैं capital goods के अंदर। अच्छा एक चीज़ बताइए, क्या आइसक्रीम आज के ज़माने में बिना मशीन के बनती है? नहीं। तो ये जो चीज़ें होती हैं आप लोगों की capital goods, ये आप लोगों को इनडायरेक्टली सेटिस्फाई करती है। कैसे करती है? इनडायरेक्टली, याद रखिएगा इस बात को। अगला पॉइंट आता है प्रोडक्शन कैपेसिटी। एक चीज़ बताइए, consumption goods से क्या प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ जाएगी? नहीं, इससे कोई भी प्रोडक्शन कैपेसिटी हमारे देश की नहीं बढ़ेगी। लेकिन अगर हम बात करें capital goods की, अब एक चीज़ बताइए, एक आइसक्रीम बनाने वाली कंपनी थी, उसके पास एक मशीन थी, अब उसकी दस मशीनें होगी, क्या उसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी? पहले सौ यूनिट्स बनाती थी, अब हज़ार यूनिट से भी ज़्यादा बनाएगी, है ना। तो इस बात को आप लोग याद रखिएगा। अब जो हमारे consumption goods होते हैं बेटा, दो टाइप्स के होते हैं मेनली, ड्यूरेबल और नॉन ड्यूरेबल। ड्यूरेबल की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी समय तक चलते हैं, जैसे कि आपका फ्रिज हो गया, एसी हो गया, आप दस दस बीस बीस साल तक भी इसको यूज़ करते हैं। अच्छा, नॉन ड्यूरेबल की अगर मैं बात करूँ, आइसक्रीम होगी आप लोगों की, लाएंगे खाएंगे, है ना, तो ये चीज़ें होती हैं क्या consumption goods में। अगर मैं दूसरी तरफ बात करूँ capital goods की, capital goods में बेटा क्या आते हैं आप लोगों के, ऐसी चीज़ें जो कि क्या होती हैं, आगे फर्दर प्रोडक्शन में आप लोगों की हेल्प करेंगी। इसमें क्या आता है? मशीन्स आती हैं आप लोगों की। क्या आती है बेटी? मशीन्स आती हैं। याद रखिएगा आप इस चीज़ को, क्या आती हैं? मशीन्स आती हैं। आइए बेटा, अब इस चीज़ को आप लोगों को अपनी नोटबुक में किस तरीके से नोट डाउन करना है उसके बारे में हम लोग करते हैं चर्चा। देखिए consumption goods के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। किसके बारे में बात कर रहे हैं बेटा? consumption goods के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। देखिए कौन से गुड्स के बारे में बात कर रहे हैं? consumption goods के बारे में। देखिए और दूसरी तरफ किसके बारे में बात करेंगे हम लोग? capital goods के बारे में। किस गुड्स के बारे में? capital goods के बारे में। राइटिंग थोड़ी सी गंदी है बेटा मेरी, इसका थोड़ा सा सॉरी मेरी तरफ से आपको, ठीक है। देखिए भाई, consumption goods में कौन से गुड्स आते हैं बताइए, बताइए कौन से गुड्स आते हैं, कोई बताना चाहेगा? कंज्यूम्ड बाय कंज्यूमर, कौन कंज्यूम करता है? ऐसे गुड्स आते हैं जो कंज्यूम करता है consumer for satisfaction of his want, for the satisfaction of his want, of his want. याद रखिएगा, कंज्यूमर जो कंज्यूम करता है अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए, वो किस में आते हैं? consumption goods में आते हैं बेटा। याद रखिएगा, इस चीज़ को भूलिएगा मत। अच्छा, मैंने अभी आप लोगों को बताया था ये कैसे सेटिस्फाई करते हैं आप लोगों को, डायरेक्टली आप सीधा जाएंगे, खरीद के लाएंगे और इसका यूज़ करेंगे। ओके बेटा, याद रखिएगा इस चीज़ को। अच्छा, दूसरी तरफ हमारे आते हैं capital goods. capital goods में कौन से गुड्स होते हैं बेटा, कोई बताना चाहेगा capital goods में कौन से गुड्स होते हैं? बताओ, मैं बताता हूँ। देखो, परचेज्ड, क्यों परचेज किए जाते हैं? For producing other goods, purchase for producing other goods. याद रखिएगा इस चीज़ को। ये गुड्स कौन से गुड्स होते हैं जो आगे प्रोडक्शन में आप लोगों की हेल्प करते हैं, दूसरे गुड्स को बनाने में हेल्प करते हैं, ठीक है। अच्छा, मैंने आप लोगों को बताया था आज के ज़माने में आइसक्रीम तो बिना मशीन के बनती नहीं है। अगर मशीन होगी नहीं तो क्या होगा, आइसक्रीम बनेगी नहीं। तो इनडायरेक्टली आप लोगों को ये सेटिस्फाई करती है। इनडायरेक्टली आप लोगों को क्या करती है, ये सेटिस्फाई करती है। याद रखिएगा इस चीज़ को बेटा। ओके, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा कि ये चीज़ आपको कैसे सेटिस्फाई करती है, इनडायरेक्टली आप लोगों को सेटिस्फाई करती है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग, बात करते हैं प्रोडक्शन कैपेसिटी की। प्रोडक्शन कैपेसिटी की अगर हम लोग बात करें थर्ड पॉइंट के अंदर, प्रोडक्शन कैपेसिटी के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो बताइए क्या ये प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाता है आपके देश की? बताइए, आप लोग अपने घर में फ्रिज लिया है, आपकी खाने की कैपेसिटी तो बढ़ेगी, देश की प्रोडक्शन कैपेसिटी नहीं बढ़ेगी इससे, नो। लेकिन आप एक चीज़ बताइए, आप एक चीज़ बताइए कि आपके पास आपकी कंपनी है आइसक्रीम की, आपके पास एक फ्रिज था, आप सौ फ्रिज लिया है या दस फ्रिज लिया है, मान लीजिए एक फ्रिज से दस फ्रिज कर दिए। आप लोग पहले सौ यूनिट्स का प्रोडक्शन करते थे, अब कितने का करेंगे आप लोग? हज़ार से भी ज़्यादा का करेंगे। तो यस, यहाँ पे प्रोडक्शन कैपेसिटी आप लोगों की बढ़ती है। अच्छा देखो, यहाँ पे जो लाइफ होती है, जो लाइफ होती है एक्सपेक्टेड भी ए, क्या होती है, ड्यूरेबल भी होती है और नॉन ड्यूरेबल भी होती है। याद रखिएगा इस चीज़ को, ड्यूरेबल नॉन ड्यूरेबल वो होती है। ठीक है, ड्यूरेबल जो होती है आप लोगों की फ्रिज अपने घर पे लाए हो या फिर एसी लाए हो, ये सब किस में आता है, ड्यूरेबल में आता है। नॉन ड्यूरेबल की अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो नॉन ड्यूरेबल में क्या आएगा आप लोगों का पता है आप लोगों को? बताओ। आप लोगों की आइसक्रीम आ सकती है, है ना, इसके अंदर आइसक्रीम आप लोगों की आ सकती है। अगर मैं बात करूं एक्सपेक्टेड लाइफ ऑफ किसकी, बताइए किसकी, capital goods की, जो इनकी जो एक्सपेक्टेड लाइफ होती है मोर देन वन ईयर होती है जनरली। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने कभी देखा है कि कोई कंपनी का मालिक बोले चल आज ये मशीन ले आते हैं, परसों दूसरी ले आएंगे, तीसरे दिन दूसरी ले आएंगे, आज इसको बेच देंगे परसों नहीं ले आएंगे, ऐसा सुना है कभी कहीं पे? ऐसा नहीं होता। तो मशीनें जो होती हैं ज़्यादातर जो कंपनियों में यूज़ होती हैं capital goods के तौर पे, या फिर कोई भी capital goods जो होता है मेनली ज़्यादातर एक साल से ज़्यादा ही उनकी लाइफ होती है बेटा। तो बेटा I hope कि जितना मैंने अभी कराया आप लोगों को क्लियर होगा। एक बार रिवीजन करवा देता हूँ मैं आप लोगों को। देखो consumption goods कौन से गुड्स होते हैं बेटा? Consume by the consumer for the satisfaction of his wants. Consume by the consumer for the satisfaction of his want. Consumer consume करते हैं अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए। capital goods कौन से गुड्स होते हैं? Purchase for producing other goods, purchase करे जाते हैं अदर गुड्स को प्रोड्यूस करने के लिए। consumption goods कैसे सेटिस्फाई करते हैं आप लोगों को? डायरेक्टली। और capital goods कैसे सेटिस्फाई करते हैं आप लोगों को? इनडायरेक्टली। याद रखिएगा इस चीज़ को। आइए बेटा आगे देखते हैं। प्रोडक्शन कैपेसिटी की अगर हम बात करें, प्रोडक्शन कैपेसिटी कैसी होती है? बढ़ाता है consumption goods आप लोगों की? नहीं। capital goods बढ़ाते हैं? यस। लाइफ कैसी होती है consumption goods की? ड्यूरेबल नॉन ड्यूरेबल दोनों होती है। फ्रिज एसी ड्यूरेबल में आते हैं, नॉन ड्यूरेबल में आइसक्रीम आ जाती है हम लोगों की। अच्छा, capital goods की एक्सपेक्टेड लाइफ कैसी होती है? एक साल से ज़्यादा ही होती है जनरली, याद रखेंगे पक्का। तो आप लोगों से बेटा मैं मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। अगर कोई भी डाउट हो तो बता दीजिएगा। Till then tata bye bye.